हेलो दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। एक बार फिर स्वागत है आप ही के अपने YouTube channel Shiv education news. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं BRO gref. BRO gref में आप सभी को पता है कि एसकेटी का एग्ज़ाम आज कंडक्ट करा लिया गया है, ठीक है। आज इसका एग्ज़ाम हो गया है, तो उस BRO gref SKT exam review लेकर आ चुके हैं। इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कितने लड़के वहां पर एग्ज़ाम देने पहुंचे थे, क्या कितने क्वेश्चन आए थे पेपर के अंदर, जीके कितने थे, ट्रेड के कितने थे, और पूरी जानकारी दी जाएगी। पेपर का लेवल क्या क्या था और जैसा एग्ज़ाम पैटर्न आप उन्होंने जो बीआरओ ने दिया था उसी प्रकार से आपका जो पेपर आया है वो आपको पूरी जानकारी दी जाएगी। कट ऑफ के बारे में भी आपको पूरी जानकारी दी जाएगी, इसलिए आप वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिए। और जो बच्चे इस वीडियो पर पहली बार आए हैं, वीडियो को लाइक, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। और मैं बता दूं, जिस बच्चे ने अभी तक टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया, टेलीग्राम जल्दी से जल्दी आप जाकर ज्वाइन करें, क्योंकि जब भी इसका रिजल्ट आएगा उसकी कट ऑफ के बारे में लगातार बच्चे वहां पर जुड़ रहे हैं और वहीं पर ही आपको जानकारी दी जाएगी, ठीक है। तो चलिए आप वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं आपका जो कितने आपका जो एग्ज़ाम है वो कितने बजे से स्टार्ट था। तो ये आप सभी को पता है कि सुबह आठ बजे थे। कितने परसेंट आपके स्टूडेंट जो परीक्षा देने पहुंचे, तो मैं आपको बता दूं, आपका जैसे लगभग कितने स्टूडेंट को आपका जो कॉल लेटर है वो जारी किया गया है, वो मैं आपको पहले बता देता हूं। आपको पता है कि लगभग आठ हज़ार बच्चों का कॉल लेटर जारी किया गया था। तो अब ये सवाल है कि कितने परसेंट बच्चे एग्ज़ाम देने पहुंचे, तो मैं परसेंट नहीं, डायरेक्ट आंकड़ा ही आपको बता देता हूं, ठीक है। तो आपके जो बच्चे एग्ज़ाम देने पहुंचे थे वो पाँच सॉरी पाँच हज़ार से छः हज़ार के बीच में ही बच्चे पहुंचे हैं एग्ज़ाम देने। ये एग्जैक्ट आपका आंकड़ा है सामने, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। पाँच हज़ार से छः हज़ार ही आपके बच्चे एग्ज़ाम देने पहुँचे थे, क्योंकि ये एग्ज़ाम एक तो थोड़ा ऑफलाइन है, ऑफलाइन है और बच्चे कई बार फॉर्म भर देते हैं, इतने ही बच्चे पहुँचे हैं। हमारे जो कांटेक्ट हुए हैं बच्चों से, उनसे जो हमने राय ली है उस हिसाब से वही कह रहे थे कि लगभग इतने परसेंट ही बच्चे आपके और इतने ही लड़के आपके पहुँचे। अब बात करते हैं पेपर में कितने क्वेश्चन आए, तो मैं आपको बता दूं पेपर के अंदर टोटल सौ क्वेश्चन थे, ठीक है। ये तो आपको सभी को पता है, ये पहले भी जारी के कह दिया था कि आपके सौ क्वेश्चन होंगे। पिछली बार एक कारण था कि कोरोना के कारण सेंटर अलग अलग दिए दिए हुए थे, पर पिछली बार पचास क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है। तो इस बार आपके सौ क्वेश्चन आए हैं, ठीक है। तो अब इसके अंदर मैं आपको बता देता हूँ एस के जैसे ट्रेड के कितने क्वेश्चन, तो मैं आपको बता देता हूँ ट्रेड के सत्तर सत्तर क्वेश्चन आपके ट्रेड के आए थे, ठीक है। और लगभग लगभग नहीं, एग्जैक्ट आपका जो आंकड़ा है वही बता रहा हूँ मैं, ठीक है। पंद्रह क्वेश्चन आपके जीके के आए थे, ठीक है, जीके, और पंद्रह ही मैथ के आए थे।
मैथ और जीके तो बहुत ही ईजी था, ठीक है, ये तो बहुत ही ईजी था, कोई भी बच्चा आठवीं क्लास का बंदा है वो भी कर सकता है, मैथ तो इतनी ईजी थी, ठीक है। अब बात करते हैं कि ट्रेड के क्वेश्चन, ट्रेड के क्वेश्चन किस प्रकार के थे, तो मैं बता दूं ये मीडियम लेवल के, जिस बच्चे ने तैयारी की है ट्रेड के क्वेश्चनों में उसका सिलेक्शन श्योर होगा, क्योंकि मैथ और जो जीके ये तो लगभग बच्चे कर लेंगे, ठीक है। इसके अंदर जो ट्रेड के क्वेश्चन होते हैं वही बच्चों से नहीं हो पाता है, ठीक है। तो इसके अंदर जो ट्रेड है, ट्रेड के क्वेश्चन जिस बच्चे ने अच्छी तैयारी की है, हमारे यूट्यूब चैनल से तैयारी की है, हमने जैसे आपको नोट्स प्रोवाइड कराए थे उस हिसाब से अगर तैयारी की है तो आपका सिलेक्शन श्योर है, मैं सौ परसेंट आपको लिख कर दे रहा हूँ, ठीक है। जिस बच्चे ने अच्छी तैयारी की है ट्रेड के क्वेश्चनों के अंदर। अब बात करते हैं एग्जाम पैटर्न। जैसे BRO ने एग्जाम पैटर्न दिया था, क्या उसी प्रकार से पे, पेपर आया है? तो इसका जवाब है हाँ, ठीक है। जिस प्रकार BRO ने जो ऑफिशियली अपने नोटिफिकेशन में कहा था उसी प्रकार से क्वेश्चन आए हैं, किसी भी प्रकार अलग से वहां पर कोई क्वेश्चन नहीं आए हैं। जिस प्रकार उन्होंने जानकारी दी उस हिसाब से ही आपके क्वेश्चन आए हैं, ठीक है। अब बात करते हैं पेपर का लेवल क्या था, ठीक है। पेपर के लेवल के ऊपर बात करते हैं तो पेपर का लेवल तीन प्रकार के से आपको जानकारी मिलती है, जैसे ईजी, ठीक है, ईजी, मीडियम और हार्ड, ये आपके पेपर का लेवल होता है, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं जो आपका पेपर है, पेपर का लेवल आपको मैं बता रहा हूं, पेपर का लेवल मीडियम था, ठीक है, मीडियम था, इजी टू मीडियम था, हार्ड कोई नहीं था। कुछ बच्चे कह तो बच्चों मेरे कहने का अर्थ है जिस बच्चे ने अच्छी तैयारी की है तो उसका सिलेक्शन सौ परसेंट है, हम आपको लिख कर देंगे, ठीक है। तो आप आपको पूरी जानकारी दे मिल मिल गई होगी इस वीडियो के अंदर कट ऑफ के बारे में, और रिजल्ट कब तक आएगा उसके ऊपर मैं अलग से वीडियो आपके लिए तैयार कर रहा हूँ। कट ऑफ भी तैयार आपको सटीक जानकारी दूंगा। जिस प्रकार हमने एडमिट कार्ड की कट ऑफ बताई थी उसी प्रकार हम आपके रिजल्ट की कट ऑफ भी एकदम सटीक तैयार करके लाएंगे। उसके लिए हमें कुछ दिन चाहिए, तो मैं आपको अग, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, जिसके अंदर हम कट ऑफ और एग्ज़ाम आपका जो रिजल्ट है वो कब तक आएगा उसकी पूरी जानकारी एग्जैक्ट आपको तारीख बता दी जाएगी। इसलिए आप न, हमारे जो नए वीडियो है उसका इंतज़ार करें। जिस बच्चे ने अभी तक BRO WhatsApp group join नहीं किया है उसे ज़रूर ज्वाइन करें, क्योंकि वहाँ पर बच्चे लगातार अपने जो एक्सपीरियंस है वो शेयर कर रहे हैं, ठीक है। तो चलिए अब मिलते हैं किसी नए वीडियो के अंदर BRO की नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम।